Hello everyone, welcome to the channel name doctor tech vlogger. तो स्वागत है सबका हमारे चैनल में जिसका नाम है doctor tech Vlogger. तो हम हेल्थ एंड मेडिकल सेक्टर में पिछले वीडियो में हम बात किए थे स्पाइनल कॉर्ड के फंक्शंस के बारे में। तो अगर आप लोग वो वीडियो नहीं देखे हो तो आई बटन में क्लिक करिए और जाके देख लीजिए। और my previous video of health and medical sector I talked about function of spinal cord. So if you have not seen that video then click on the I button and watch that video now. तो मैंने सेरिब्रम में रहने वाला ग्रे मैटर व्हाइट मैटर दोनों ही कवर कर चुका हूँ। उसी के साथ साथ सेरिबेलम में रहने वाला ग्रे मैटर व्हाइट मैटर ये भी खत्म कर चुका हूँ, ठीक है। तो सेरिब्रम और सेरिबेलम ये दोनों का ग्रे मैटर मिलके आपका ब्रेन स्टेम फॉर्मेशन होता है, और ये ब्रेन स्टेम और भी नीचे जाके आपका स्पाइनल कॉर्ड में बदल जाते हैं, ठीक है। तो ब्रेन स्टेम, स्पाइनल कॉर्ड, इनका जो बेसिक पार्ट्स है ये सब कुछ मैंने बता चुका हूँ, ठीक है। अब ये जो grey matter white matter spinal cord में रहने वाला जो न्यूरॉन्स है, न्यूरॉन्स एक्चुअली क्या है, एक तरह का कोशिका है, ठीक है, हमारे नर्वस सिस्टम का रहने वाला एक कोशिका, ठीक है। और इसी न्यूरॉन के साथ साथ बहुत ही छोटे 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 आपका सपोर्टिंग सेल्स होते हैं, मतलब सपोर्ट करने वाला कोशिका थे जिसको हम कहते हैं न्यूरोग्लाया, ठीक है। अब ये न्यूरोग्लाया और न्यूरॉन दोनों ही काम करते हैं, ठीक है। इन दोनों को काम करने के लिए आपको ऑक्सीजन चाहिए, ठीक है, उसका न्यूट्रिशन चाहिए, और भी तरह तरह के केमिकल्स का ज़रूरत पड़ता है। तो ये सब चीज़ इधर में घुसते कहाँ से है, है ना। तो सबको पता है कि ऑक्सीजन, न्यूट्रिशन, इन सब कुछ आपका कैरी करता है या ले जाता है आपका खून, ठीक है। तो जैसे आपको पता है खून के आने जाने का रास्ते को हम कहते हैं आर्टरी, वेन. तो उसी तरह से हमारे दिमाग में आपका न्यूट्रिशन, ऑक्सीजन को पहुंचाने वाला आर्टरी होता है। काम खत्म होने काम खत्म हो जाने के बाद जो कुछ रह जाता है वो आपका वापस लौट के आता है दिल में, मतलब हमारे हार्ट में। तो ऊपर जाने का रास्ता आर्टरी, उधर से लौटने का रास्ता वेन, ठीक है। तो आज हम बात करेंगे ब्लड सप्लाई of Brain. तो ब्लड सप्लाई of Brain थोड़ा सा टफ होगा आपको समझने के लिए, पर मैं कोशिश करूंगा जितना आसानी से समझाने को मैं समझाने के लिए, ठीक है। As I am talking about the part of internal carotid artery, okay. The first part is known as cervical part because of the presence of cervical vertebra. Second part is petrous part. A petrous part means when the artery goes inside of the skull, it presents nearby the petrous bone. Third part is known as cavernous part because there is a <clears throat> because there is a presence of cavernous sinus nearby. And rest one is cerebral part because this part supplies to the entire cerebrum. Okay, तो पहले हम बात करते हैं सर्वाइकल पार्ट के बारे में। सर्वाइकल पार्ट क्या है, जो आपका सर्वाइकल बोन के करीब करीब होते हैं, ठीक है।
ये सर्वाइकल पार्ट हमारे खोपड़ी के अंदर से घुस जाते हैं, ठीक है। अंदर कैसे घुसता है? क्योंकि एक रास्ता होता है जिसको हम कहते हैं कैरोटिड कैनल। कैरोटिड कैनल के जरिए ये अंदर में घुस जाता है। अच्छी बात है, घुस गया। अब घुसने के बाद ये क्या होता है, ये थोड़ा फ्लैट हो जाते हैं। फ्लैट होने के बाद ये पेट्रस बोन होते हैं। पेट्रस मतलब टेम्पोरल बोन का जो पार्ट है, एक पेट्रस पार्ट, एक स्क्वामस पार्ट, तो टेम्पोरल बोन का जो एक पेट्रस पार्ट है इसी के नज़दीक के ज़रिए ये चलते रहते हैं, ठीक है। मतलब एक छेद होता है जिसका नाम लेसरम है, ठीक है। तो फोरामेन लेसरम के ऊपर से चलते हैं, तो इसको हम कहते हैं लेसरल पार्ट। अब इसी फोरामेन लेसरम के नज़दीक रहते हैं आपका कैवर्नस साइनस। तो कैवर्नस साइनस एक वेनस स्ट्रक्चर है जो हम बाद में बात करेंगे, तो इसलिए इस पार्ट को हम कहते हैं कैवर्नस पार्ट। और फिर ये बहुत सारे ब्रांच में डिवाइड हो जाते हैं जो आपका हमारे ये, ये सेरिब्रम को सप्लाई करते हैं, ठीक है। तो पहला ब्रांच होता है आपका ऑप्थेल्मिक आर्टरी, जो आप फोटो में देख रहे हो, ये हमारे आंखों के लिए काम करता है। दूसरा होता है आपका एंटीरियर कोरोइडल आर्टरी, जो आप फोटो में देख रहे हो, ये कोरोइडल स्पेस के लिए सप्लाई देते हैं जहाँ से आपका सीएसएफ बनता है, ठीक है। एनीवे वो हम बाद में बात करेंगे। तीसरा आता है आपका पोस्टीरियर कम्युनिकेटिंग आर्टरी, जो हमारे ब्रेन का पीछे वाला हिस्सा ब्लड सप्लाई करते हैं, जो आप फोटो में देख रहे हो। चौथा आता है आपका anterior cerebral artery. Anterior cerebral मतलब सेरिब्रम का सामने वाला हिस्सा। अब सामने वाला हिस्सा में क्या रहता है, हमारे फ्रंटल लोब रहते हैं, तो पूरे फ्रंटल लोब को ही सप्लाई करता है। और लास्ट आता है आपका middle cerebral artery. Middle cerebral में क्या आता है, हमारे सेरिब्रम का बीचों बीच वाला हिस्सा। इसमें क्या आता है, साइड में टेम्पोरल लोब, बीच में आपका पैराइटल लोब, तो पूरा टेम्पोरल और पैराइटल को मिलके सप्लाई कर देता है ये हमारा middle cerebral artery. As we already know that we have two subclavian artery, one is right side, another is left side. From each subclavian artery, one vertebrobasilar artery arises. One vertebrobasilar artery left side, another is right side. Now these two vertebrobasilar artery enters into the sixth cervical vertebra. No, enters into the cervical vertebra at the level of C6. I mean uh, at the level of sixth cervical vertebra. After entering, this two vertebrobasilar artery keeps going upward and upward. I mean after 5, after 6, then 5, then 4, then 3, then 2, then 1. I mean axis and atlas. After crossing the uh, after crossing the first cervical vertebra, this vertebrobasilar artery enters into the suboccipital triangle. Uh, occipital means our occipital bone, and below the occipital bone there is a triangle, okay, triangular space. So this vertebrobasilar artery enters into the suboccipital triangle and goes into the subarachnoid space. Now I will talk about this subarachnoid space later. Now from sixth cervical vertebra to subarachnoid space, This vertebrobasilar artery gives multiple branches. These branches are first of all anterior spinal artery. Anterior spinal artery supplies the anterior part of the spinal cord. I mean ये anterior spinal artery ये हमारे spinal cord का सामने वाला हिस्सा को supply करते हैं। Now next is posterior spinal artery. This artery supplies the posterior part of the spinal cord. ये posterior spinal artery spinal cord का पीछे वाले हिस्से को सप्लाई करता है, ठीक है। तीसरा आता है आपका posterior inferior cerebellar artery. This artery supplies the posterior and inferior part of the cerebellum. मतलब ये पोस्टीरियर इंफीरियर सेरिबेलर आर्टरी क्या करता है, ये हमारे सेरिबेलम जो छोटा वाला ब्रेन है इसका पीछे वाला और नीचे वाला ये दोनों पार्ट को सप्लाई करता है। मेडुलरी ब्रांचेस, जो मेडुलरी मतलब हमारे medulla oblongata. <clears throat> This medullary branch supplies the medulla oblongata. And the last one is meningeal branches. This menin I will talk about meninges at the last. So ये लास्ट में जो मेनिंजियल ब्रांच है ये हमारे मेनिंजेस को सप्लाई करते हैं। तो पीछे में मेनिंजेस क्या क्या थे वो हम बाद में बात करेंगे, ठीक है। अब सब अरेक्नॉइड स्पेस खत्म होने के बाद जब ये थोड़ा और आगे बढ़ता है, आगे बढ़ने के टाइम क्या होता है, हमारा मेडुला ऑब्लोंगेटा और पॉन्स, मेडुला ऑब्लोंगेटा और पॉन्स ये दोनों के जो बीच वाला पार्ट है, ठीक है, बीच वाला पार्ट मेडुला ऑब्लोंगेटा और पॉन्स ये दोनों के जो बीच वाला पार्ट है, इस जंक्शनल पॉइंट में जाके ये दोनों एक साथ मिल जाते हैं। जब मिल जाते हैं तब इसका नाम चेंज होता है आपका बेसिलर आर्टरी, ठीक है। अब ये बेसिलर आर्टरी बहुत सारे ब्रांच देते हैं। One, antero inferior cerebellar artery, it means it supplies the anterior and inferior part of the cerebellum. ये एंटेरो इंफीरियर सेरिबेलर आर्टरी क्या करता है, ये हमारे सेरिबेलम का सामने वाला और नीचे वाला पार्ट को सप्लाई करता है। और तो दूसरा होता है आपका लेबिरिंथाइन आर्टरी। ये लेबिरिंथ एक्चुअली हमारे कान का हिस्सा है जो हम बाद में बात करेंगे। This labyrinthine artery supplies the labyrinth, I mean the inner part of the ear. I will talk about this later. तीसरा होता है आपका पोंटाइन ब्रांचेस। पोंटाइन ब्रांचेस मतलब आपका जो हमारा पॉन्स है, पॉन्स को सप्लाई करते हैं। Third one is known as pontine branches which actually supplies the pons of our brain stem. Okay, चार नंबर है आपका सुपीरियर सेरिबेलर आर्टरी, जो हमारे सेरिबेलम है मतलब छोटा वाला ब्रेन, इसका ऊपर वाला हिस्से को सप्लाई करते हैं। It means the fourth one is superior cerebellar artery, it supplies the superior part of the cerebellum. And the last one is posterior cerebral artery, it supplies the posterior part of the cerebrum. मतलब ये जो पोस्टीरियर सेरिब्रल आर्टरी है ये हमारे सेरिब्रम का पीछे वाला हिस्से को सप्लाई करते हैं। पीछे में क्या आता है आपका ऑक्सीपिटल लोब, तो ये पोस्टीरियर सेरिब्रल आर्टरी पूरे ऑक्सीपिटल लोब को ही सप्लाई कर देता है। तो अब हम बात करेंगे कुछ एक्स्ट्रा पॉइंट्स के बारे में।
जैसे आपका एंटीरियर सेरिब्रल आर्टरी, इससे आपका और क्या-क्या ब्रांच निकलता है। Orbital branches, orbital means, orbit means our eye, पूरा आंखों को सप्लाई कर देते हैं। फ्रंटोपोलर ब्रांच, फ्रंटोपोलर ब्रांच मतलब ये हमारे फ्रंटल लोब को सप्लाई करता है, ये तो आपको पता ही है। तीसरा कैलासोमार्जिनल और चौथा पेरिकैलोसल ब्रांच। अब ये कैलासोमार्जिनल क्या है? कैलासो मतलब कॉर्पस कैलोसम, कॉर्पस कैलोसम के साथ साथ आपका प्री फ्रंटल लोब भी आता है, उसके साथ साथ आपका प्री क्यूनियस जायरस भी आता है, ठीक है। पेरिकैलोसम मतलब इसके मतलब ये जो कॉर्पस कैलोसम है इसके अगल बगल के एरिया के साथ साथ आपका सिंगुलेट जायरस भी घुस जाता है, ठीक है। अब ये जो मिडिल सेरिब्रल वेन है जो एक्चुअली आपका Internal carotid artery का ब्रांच है, एनीवे तो मिडिल सेरिब्रल आर्टरी से भी बहुत सारे ब्रांच निकलते हैं, जैसे आपका pre central branch, pre central branch जो हमारे प्री सेंट्रल लोब होते हैं या प्री सेंट्रल जायरस, इसको सप्लाई करते हैं। दूसरा सेंट्रल ब्रांच जो, अ, सेंट्रल जायरस है या सेंट्रल सल्कस है, सेंट्रल सल्कस के आस पड़ोस के एरिया को सप्लाई करता है। और ऑर्बिटो फ्रंटल ब्रांच मतलब फ्रंटल लोब का जो ऑर्बिटल पार्ट है, ऑर्बिटल लोब और या ऑर्बिटल जायरस, ठीक है, इस पार्ट को भी सप्लाई करता है, ठीक है। Also arises the anterior posterior parietal branches. No, anterior posterior parietal branch supplies the anterior part of the parietal lobe and posterior part of the parietal lobe, I mean parietal gyrus. फिर आते हैं आपका anterior posterior temporal branch जो हमारे टेम्पोरल लोब को, ए, सामने वाला पार्ट और पीछे वाला पार्ट को सप्लाई करते हैं। This anterior posterior temporal branch supplies the front part of the और anterior part of the temporal lobe and posterior part of the temporal lobe. Okay, posterior cerebral vein से आपका दो ब्रांच निकलता है, temporo occipital branch which supplies the temporal part and occipital part. दूसरा इंटरनल ऑक्सीपिटल ब्रांच, मतलब ये जो हमारे ऑक्सीपिटल लोब है पीछे का, इसका अंदर का जो भी स्ट्रक्चर है इसको सप्लाई कर देता है, ठीक है। That's all about arterial supply of brain. Okay, आज के लिए बस इतना ही। वेनस ड्रेनेज कैसे होता है वो हम कल बात करेंगे, ठीक है। तो अगर आप लोगों को मेरा वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक करो, सब्सक्राइब करो, शेयर करो। तब तक के लिए बाय।